नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net विषय हिंदी की हमारी तैयारियां चली हैं और इसके अंतर्गत हम पढ़ रहे थे अपने जो भक्ति काल है उसको, लेकिन आज हम थोड़ा सा इसको चेंज कर रहे हैं दोस्तों। जब तक हमारा Nta ugc net जो सितंबर 2020 में होना तय हुआ है उसके रिगार्डिंग हमने ये थोड़ी सी अपनी स्ट्रेटजी में चेंज किया है दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे जो स्टूडेंट्स थे उनकी ये डिमांड थी कि अभी जो उपन्यास कहानियाँ वगैरह वगैरह हैं उनसे संबंधित कुछ प्रश्न किए जाएं या उनसे संबंधित जो चीज़ें हैं उनको एक तरीके से देखा जाए। तो आज हम हिंदी उपन्यास के बारे में पढ़ेंगे और इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे जो ग्यारह हमें उपन्यास लगे लगे हैं उनमें से हम पढ़ेंगे मैला आंचल और रागदरबारी को। हालांकि इन उपन्यासों को मैंने इसलिए चिन्हित किया है क्योंकि जब भी जब मैं उपन्यासों के बारे में अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को पढ़ रहा था तो वहाँ पर बहुत सारे प्रश्न जो हैं अन्य उपन्यासों से पूछे गए हैं, तो मुझे लगा कि शायद उन उपन्यासों में से इस बार के जो उपन्यासों में है वो प्रश्न कम रहे। हालांकि इन जो दो उपन्यास मैंने चुने हैं तो इनसे उम्मीद करता हूं कि प्रश्न आने की संभावना हो सकती है इस बार के एग्ज़ाम में, तो इसलिए मैंने इन दो उपन्यासों को पहले चुना है ताकि इन उपन्यासों को हम अच्छे से समझ पाएँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम देखेंगे मैला आंचल, और इससे भी पहले हम एक जो महत्वपूर्ण चीज़ है दोस्तों जो उपन्यासों से संबंधित है वो देखिए कि इन प्रश्नों को समझने के लिए कि किस तरीके से जो प्रश्न उपन्यास से संबंधित पूछे जाते हैं तो वो देखिए कैसे हैं। महत्वपूर्ण जो बिंदु हैं वो देखिए, केंद्रीय विषय। तो उपन्यास वाले जितने भी प्रश्न हैं या तो यूं पूछ लिया जाता है कि जो उपन्यास है कोई आपको एक आधा उपन्यास दे दिया जाएगा, उसका जो केंद्रीय भाव क्या है या केंद्रीय विषय क्या है उससे रिलेटेड प्रश्न पूछा जाता है। ठीक है, दूसरा प्रश्न है कि उसका आधार स्रोत क्या है। कई बार आपने देखा होगा ये प्रश्न पूछा गया है, खासकर जो हजारी प्रसाद द्विवेदी के जो उपन्यास हैं उनके आधार स्रोत पर हम देखें देखते हैं कि प्रश्न पूछा जा गया है। ठीक है, अगला है कि प्रकार, जैसे उपन्यास किस तरीके का है, चाहे वो सामाजिक है, ऐतिहासिक है या राजनीतिक है या फिर आंचलिक है, तो ये उपन्यासों के या फिर दलित विमर्श को लेकर के लिखा गया है, तो ये भी हमें देखना पड़ेगा जब हम उपन्यासों के बारे में पढ़ेंगे। हालांकि यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान देने वाली बात है, वो ये है कि जितने हम हमें ग्यारह बारह उपन्यास लगे हैं उन बारह उपन्यासों को तो हमने पढ़ना ही पढ़ना है, लेकिन इसके अलावा जो हमारा सेकंड यूनिट है जिसके अंतर्गत हम देखते हैं कि जो हिंदी साहित्य की गद्य विधाएँ हैं उसमें भी हमें उपन्यास के बारे में थोड़ी सी जानकारी प्रदान की गई है और हमें उस चीज़ को भी देखना है कि सिर्फ उन ग्यारह उपन्यासों को तो पढ़ना ही है, साथ ही साथ जो अन्य है उपन्यास की जो विशेषताएं हैं या कौन से उपन्यास कब लिखे गए, अलग-अलग प्रकार उसके क्या-क्या हैं, तो वहाँ पर भी हमें उपन्यासों के बारे में थोड़ा सा देखना पड़ेगा। अगला है देखिए इसमें जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो है प्रकार। ये मैंने आपको बता दिया कि किस प्रकार के उपन्यास हैं, वो भी हमें जानकारी होनी चाहिए कि उन ग्यारह की तो जानकारी होना ज़रूरी ही है, ठीक है। उसके बाद है पात्र परिचय, कि उपन्यास में जो पात्र हैं उनसे संबंधित भी एक आध प्रश्न हमेशा पूछ लिया जाता है, है ना, कि कौन सा पात्र किस उपन्यास का है। और फिर पात्र का परिचय इस तरीके से भी है कि पात्र में क्या क्या विशेषताएं हैं, क्या गुण हैं। तो आपने देखा होगा कई बार इस तरीके से भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि किस पात्र में कौन सी विशेषता है या कौन नहीं है। दो दो आपको कथन दिए जाते हैं कि वो दो इसमें गुण हैं, दो नहीं थे। तो इस तरीके से उसको क्या है, प्रश्न को पूछा जाता है। तो ये चौथा बिंदु था महत्वपूर्ण। अगला है देखिए कालक्रम अनुसार। तो ये प्रश्न भी एक आधा पूछ ही लिया जाता है अब। हालांकि अब जब से एनटीए इसको कंडक्ट करवा रहा है तब से थोड़ा सा कालक्रम वाले प्रश्न जो है वो कम पूछना शुरू किए हैं, लेकिन फिर भी उपन्यास से संबंधित एक प्रश्न हमेशा पूछा जाता है जो कालक्रम अनुसार रखा जाता है। तो ये चार पांच महत्वपूर्ण बिंदु हैं जिनके आधार पर उपन्यास से प्रश्न बनते हैं। तो आपने जब भी किसी उपन्यास के बारे में पढ़ना है तो हम इन पांच महत्वपूर्ण बिंदुओं को क्या करेंगे, याद रखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम कर लेते हैं शुरुआत मैला आंचल से। तो दोस्तों जो मैला आंचल था वो देखिए कब प्रकाशित हुआ, 1954 में। हालांकि ये जो मैला आंचल है इसे प्रथम आंचलिक उपन्यास वैसे कहा जाता है, लेकिन जो दूसरा हमारे देखिए जो बलचनमा है, जो नागार्जुन का जो उपन्यास है, ठीक है, कुछ एक विद्वान रचनाक्रम के अनुसार उसको मानते हैं कि वो पहला है, ठीक है। यहाँ पर देखिए इसके जो रचनाकार हैं फणीश्वरनाथ रेणु हैं और इस रचना पर रेणु जी को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। तो देखिए फणीश्वरनाथ रेणु को इस रचना के लिए या मैला आंचल के लिए क्या है, पद्मश्री पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया था। आगे है कि रेणु को हिंदी में आंचलिक उपन्यास के जन्मदाता के रूप में जाना जाता है। तो आंचलिक उपन्यास का जन्मदाता किसे जाना जाता है, फणीश्वरनाथ रेणु को ही। लेकिन जो रचनाक्रम में देखिए प्रथम आंचलिक उपन्यासकार नागार्जुन को माना जाता है। क्यों माना जाता है? क्योंकि इन्होंने इससे पहले लिखना शुरू कर दिया था एक तरीके से 1952 में जो इनका बलचनमा आ गया था, है ना। इसलिए इनको क्या कहा जाता है कि रचनाक्रम की दृष्टि से अगर देखा जाए तो वो नागार्जुन है, लेकिन हिंदी में आंचलिक उपन्यास के जन्मदाता जो माना जाता है वो किसको माना जाता है, वो रेणु को ही माना जाता है। तो देखिए हिंदी में सर्वप्रथम जो आंचलिक शब्द का प्रयोग किसने किया था, तो ये भी फणीश्वरनाथ रेणु ने कहा गया था 1954 में मैला आंचल की भूमिका में किया था और तभी से ये शब्द प्रचलित हो गया। इसी के चलते इसको क्या कहा जाता है, आंचलिक उपन्यासों का इनको जन्मदाता कहा जाता है फणीश्वरनाथ रेणु को, क्योंकि इसने इन्होंने क्या किया था, आंचलिक शब्द का प्रयोग किया था उसकी भूमिका में, ठीक है, मैला आंचल की। तो ये महत्वपूर्ण बिंदु है, हो सकता है इस तरीके से भी प्रश्न पूछ लिया जाए। मैला आंचल रेणु का प्रथम आंचलिक उपन्यास है, तो इनका ये पहला ही आंचलिक उपन्यास माना जाता है, है ना, 1954 में रचित है ये। तो चलिए ये तो हो गया थोड़ा सा जानकारी मैला आंचल के बारे में। अब थोड़ी सी और देख लेते हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। तो जो मैला आंचल है देखिए ये प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है।
कि मैला आंचल में किस जगह का वर्णन है या केंद्र क्या है उसका। देखिए जब हम पहले बात कर रहे थे कि प्रश्न जो कि चार पांच आधारों पर पूछे जाते हैं, तो इसका जो केंद्र है, किस स्थल को इसका केंद्र बनाया गया है, देखिए बिहार राज्य के पूर्णिया जिले के मेरीगंज गांव को, है ना। तो वहाँ का जो अंचल विशेष है उसको क्या किया गया है, केंद्र बनाया गया है मैला आंचल के कथावस्तु का। क्लियर है। जो उपन्यास की भाषा है देखिए वो बिंबधर्मी और सजीव है। देखिए इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। देखिए जो चार पांच बिंदु नीचे दिए हुए हैं, उपन्यास की भाषा बिंबधर्मी और सजीव है। रेणु की सबसे बड़ी विशेषता है भावना या विचार सिद्धांत को आरोपित न करके व्यंजित करना। तो इस तरीके से आपको तीन चार इस तरीके के कथन दिए जाते हैं, उन कथनों में से हमने देखना है कि कौन सा उचित है कौन सा अनुचित है। तो इस तरीके से अब इनको याद करना बहुत ज़रूरी हो गया है कि उपन्यास के अंदर क्या चीज़ है और फणीश्वरनाथ रेणु की क्या उसमें विशेषताएं झलकती हैं, वो भी पूछ लिया जा सकता है। तो एग्जाम में किस तरीके से प्रश्न पूछा जाए ये कोई नहीं जानता है, इसलिए हर तरीके से जहाँ से संभावना है उस प्रश्न को याद कर डालना है हमें। अब बस यही हमारा क्या होना चाहिए, लक्ष्य होना चाहिए। ठीक है, तो अगला है देखिए मैला आंचल में नायक पूरा ही अंचल बन गया है। जो पूरा अंचल है, जो मेरीगंज गांव है या पूर्णिया ज़िले का है ना, वो क्या है, इसमें एक नायक कोई व्यक्ति विशेष को ना बनाकर फणीश्वरनाथ रेणु ने क्या किया कि पूरे अंचल को ही क्या कर दिया, एक तरीके से नायक के रूप में प्रस्तुत किया है। और ये इनकी सबसे बड़ी विशेषता मानी जाती है, है ना, कि किसी एक व्यक्ति विशेष को ये ना बना के क्या कर रहे हैं, पूरे के पूरे स्थान को क्या कर रहे हैं, एक नायक के रूप में प्रस्तुत कर रहे हैं। अगला है जातिवाद, अफसरशाही, अवसरवादी राजनीति, मठों और आश्रमों का पाखंड चित्रण। तो ये इस उपन्यास की क्या है, ये ये चीज़ें इसमें वर्णित की गई हैं। जातिवाद की समस्या है, है ना, अफसरशाही है, अवसरवादी राजनीति है, मठों और आश्रमों का क्या है, पाखंड का चित्रण इसमें देखने को मिलता है। ठीक है, आगे अब हम देख लेते हैं कि इसमें क्या है, उपन्यास के जो प्रमुख पात्र कौन कौन से हैं। तो देखिए डॉक्टर प्रशांत इसके जो प्रमुख पात्र हैं और कमली है विश्वनाथ मलिक, ये तीन इसके प्रमुख पात्र हैं जिनके इर्द गिर्द हमारा कथानक जो है पूरा का पूरा उपन्यास का घूमता है। लेकिन इसके अलावा जो गौण पात्र हैं, देखिए बावन दास कई बार एग्जाम में पूछा जाता है और जो मिलान वाले प्रश्न आते हैं वहाँ पर बावन दास का जिक्र जरूर हुआ है। तो ठीक है, इसलिए जो मुख्य पात्र तो हैं ही हैं, उनको तो याद करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन गौण पात्रों के बारे में भी हमें थोड़ी सी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो इसके जो रचनाकार, सॉरी, इसके जो पात्र हैं देखिए बावन दास, बलदेव, कालीचरण, लक्ष्मी, राम खिलावन, रामदास, सेवादास, राम कृपाल सिंह इत्यादि। तो ये जो है इनके गौण पात्र हैं। प्रमुख पात्र कौन है, तीन है, डॉक्टर प्रशांत, कमली और विश्वनाथ मलिक। तो अब हम इन उपन्यास के पात्रों के बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं। इनका जो पात्र परिचय देख लेते हैं। अब देखिए प्रशांत क्या है, वो इसका जो एक तरीके से मुख्य पात्र है, है ना, मैलांचल का। लेकिन पूरा नाम देखते हैं उसका क्या है, डॉक्टर प्रशांत बनर्जी। तो ये इसका पूरा नाम है। पटना के एक प्रतिष्ठित मेडिकल कॉलेज से पढ़ने के बाद अनेक आकर्षक प्रस्ताव ठुकराकर मीरगंज में मलेरिया और काला अजर पर शोध करने के लिए आता है। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछ लिया जाए कि मलेरिया और काला आजर पर शोध करने के लिए कौन पात्र, किस उपन्यास का पात्र आता है। तो ठीक है, तो ये है डॉक्टर प्रशांत बनर्जी। तो इस तरीके से प्रश्न हो सकता है, पूछ लिया जाए तो हमें इस तरीके से याद करना इसको ज़रूरी है, है ना। वो बहुत सारे आकर्षक जो उसके लिए प्रस्ताव आते हैं उनको ठुकरा देते हैं। वो सोचता है कि गांव में जाकर क्या है, एक तरीके से जो काला आजर है उस पर शोध कर लिया जाए, है ना। ये जो दोनों उपन्यास हम देख रहे हैं आज, राग दरबारी और आपका मैलांचल, कहीं ना कहीं ऐसा ही दूसरी कहानी में भी या दूसरे जो हमारे उपन्यास की कहानी में हम देखेंगे कि इस तरीके से ही कोई जो रंगनाथ है वो क्या आता है, शोध कर, कर रहा होता है, वो हिस्ट्री का अध्यापक छात्र है, है ना। वो हम आगे देखेंगे। चलिए अगला बिंदु है इसका, देखिए एक ओर गरीबों में राजनीतिक चेतना जागृत करता है तो दूसरी ओर कमली से प्रेम करता है। तो देखिए वो गरीबों में एक तरीके से राजनीतिक चेतना जगाना चाहता है, ठीक है, ये, और दूसरी तरफ क्या करता है, ये कमली से प्रेम भी करता है। तो ये चीज़ें इसके बारे में है डॉक्टर प्रशांत के बारे में। तो ये क्या है, एक डॉक्टर है, है ना। आगे आता है जो कमली है, ठीक है। तो कमली क्या है, इस कहानी की नायिका है और वह क्या है, विशाल और कोमल हृदय वाली युवती है, है ना। और जो डॉक्टर प्रशांत है वो इससे क्या एक तरीके से प्रेम करता है, है ना। और इसकी एक खासियत ये है कि अब कभी भी अपने माता पिता को दुखी या निराश नहीं करना चाहती थी, ये कमली के बारे में कहा जाता है, है ना। और ये रोग से ग्रसित है, है ना, कोई अज्ञात बीमारी से ग्रसित कमली है, ठीक है। तो ये इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी है। आगे है कि जो विश्वनाथ मलिक है, देखिए वो बहुत चीज़ें अपने साथ लिए हुए है। कमली का पिता है, ठीक है, गांव का तहसीलदार है, लेकिन बाद में तहसीलदारी छोड़ देता है और कांग्रेस में शामिल हो जाता है, मतलब राजनीति भी करता है, ठीक है। उसका दोहरा चरित्र है, ठीक है, और दो डुअल करेक्टर है उसका। और ज़मींदारी व्यवस्था का वो एक तरीके से क्या है, प्रतीक है। ऑब्वियस सी बात है, साहूकार या तहसीलदार होगा तो ज़मींदारी प्रथा का प्रतीक तो होगा ही होगा, ठीक है। तो ये है विश्वनाथ मलिक के चरित्र की कुछ एक विशेषताएं या उसका पात्र परिचय, ठीक है। इसके अलावा देखिए जो मैला आंचल के संबंध में क्या कहा जाता है कि मैला आंचल के चरित्र क्या है, प्राय स्वाभाविक हैं, है ना। जो जैसा है उसको वैसे ही फणीश्वरनाथ रेणु ने क्या है, चित्रित करने का प्रयास किया है। लेखक ने अपने विचार थोपने के लिए उन्हें साधन नहीं बनाया। देखिए इनकी ये विशेषता भी हो सकती है कि जो फणीश्वरनाथ रेणु है उन्होंने क्या किया है कि अपना जो विचार है वो पाठकों पर थोपने के लिए क्या किया, उन्हें साधन नहीं बनाया है पात्रों को, है ना, उनको ठीक वैसे ही रखा है जैसे वो हैं। चरित्र स्थिर ही नहीं परिवर्तनशील भी हैं, तो परिवर्तनशील भी उनके चरित्र माने जाते हैं। और तहसीलदार का हृदय परिवर्तन ऐसा ही उदाहरण है। तो जो तहसीलदार लास्ट में क्या हो जाता है कि वो आ, उसका हृदय परिवर्तन हो जाता है, वो किसका उदाहरण है? चरित्रों की परिवर्तनशीलता का उदाहरण है। तो ये जो कुछ एक महत्वपूर्ण बिंदु थे जो मैला आंचल से संबंधित थे। इसके अलावा अगर कुछ और चीज़ें हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर वो भी शेयर कर सकते हैं। फिलहाल हम देखते हैं अपना जो दूसरा उपन्यास है आज का, वो है राग दरबारी। तो देखिए राग दरबारी, इसके जो रचनाकार हैं श्रीलाल शुक्ल और 1968 में ये प्रकाशित हुआ था। ठीक है, तो इसके जो डेट्स हैं वो भी याद रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कालक्रम अनुसार हम पहले भी बात कर रहे थे कि प्रश्न जो है चार पांच आधारों पर पूछे जाते हैं। ठीक है, तो श्रीलाल शुक्ल रचनाकार हो गए, 1968 में प्रकाशन हो गया। रिपोर्ताज व व्यंग्यात्मक शैली में लिखा गया उपन्यास। तो देखिए जो श्रीलाल शुक्ल हैं वो राजनीति, व्यंग्य और आंचलिकता इनके उपन्यासों की एक विशेषता मानी जाती है कि उसमें राजनीति के ऊपर ये लिखते थे, ठीक है, फिर उसमें व्यंग्यपरक तरीके से लिखते थे और आंचलिकता, ये तीन चीज़ें ज़रूर उनकी उपन्यास रचना में पाई जाती हैं। ठीक है, और हमारा जो Ragdarbari उपन्यास है उसमें भी इन्होंने इन तीनों चीज़ों का ही निर्वहन किया है और इसी के चलते इनकी जो शैली है देखिए वो व्यंग्यात्मक शैली है और इसी शैली में इन्होंने Ragdarbari उपन्यास को लिखा है। क्लियर है। और इसका जो कथा का केंद्र है देखिए वो है शिवपालगंज। तो ये प्रश्न भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि राग दरबारी का जो कथा का केंद्र है वो क्या है, शिवपालगंज है। ठीक है, राग दरबारी पर ही उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला था, 1969 में। तो इस उपन्यास पर उनको क्या मिला है, साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। और इसी के चलते, राग दरबारी के चलते ही हिंदी उपन्यास साहित्य में इनका जो एक रुतबा था, इनकी जो प्रसिद्धि थी वो बड़ी थी। किसकी, श्रीलाल शुक्ल की। और इसकी जो मुख्य समस्या मानी जाती है वो शिवपालगंज के कॉलेज की है, है ना। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण बिंदु हैं राग दरबारी के बारे में। आगे देख लेते हैं हम और चीज़ इसके बारे में कि ये व्यंग्यपरक उपन्यास है, ये हमने पहले ही बात कर ली। यह उपन्यास स्वतंत्रोत्तर भारतीय ग्रामीण जीवन और राजनीति का जीता जागता दर्पण है। ठीक है, कि स्वतंत्रता के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जो भारत में गाँव की जो स्थिति है, ठीक है, और राजनीति किस तरीके से उसके बाद विकृत हो गई है, इन सब चीज़ों का उसमें क्या है, जीता जागता एक तरीके से आईना है वो समाज का। ठीक है, इसमें भारत के ग्रामीण परिवेश तथा अन्य क्षेत्रों में फैली अराजकता व अव्यवस्था को व्यंग्यात्मक रूप से उजागर किया गया है। तो देखिए ग्रामीण परिवेश तथा अन्य क्षेत्रों में फैली अराजकता, है ना, कि जो भ्रष्ट प्रशासनिक व्यवस्था है उस पर इन्होंने क्या किया है, अव्यवस्था है, ठीक है, व्यंग्यात्मक रूप से इन्होंने उजागर किया है उसको। ठीक है, आगे है, यह यथार्थ को ही नहीं दिखाता बल्कि सभ्यता की समीक्षा भी करवाता है। यथार्थ को तो ये दिखा, दिखाता ही दिखाता है कि यथार्थ स्थिति हमारे समाज की क्या है, लेकिन साथ ही साथ सभ्यता की समीक्षा भी करवाता है कि हमारी जो सभ्यता है वो किस तरीके से हो गई है, है ना, 1947 के बाद। उपन्यास में आदर्शवाद और यथार्थवाद की बीच की खींचतान को रंगनाथ के माध्यम से दिखाया गया है। देखिए आदर्शवाद और यथार्थवाद, ये दो चीज़ें हैं, ये अमूमन किसके बारे में कही जाती हैं, जो मुंशी प्रेमचंद जी है, आदर्शोन्मुख यथार्थवादी राइटर रहे हैं वो, है ना। ये प्रश्न भी बहुत बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि प्रेमचंद जो किस तरीके के साहित्यकार हैं या लेखक हैं, आदर्शोन्मुख यथार्थवादी। पहले वो आदर्श परक लिखते थे, बाद में क्या हो गए थे, यथार्थ परक लिखना शुरू उन्होंने शुरू कर दिया था। लेकिन जो रागदरबारी के संबंध में देखिए कि इस उपन्यास में क्या हुआ, आदर्शवाद और यथार्थवाद के बीच जो खींचतान है, एक और रंगनाथ के माध्यम से कैसा दिखाया गया है। देखिए वो जब देखता है कि समाज में क्या चीज़ें घट रही हैं, वो गलत चीज़ें हो रही है, तो वो उसका एक तरीके से विरोध करता है। लेकिन जब वो रियलिटी में देखता है कि वास्तविकता में जब वो उसको ठीक करने जाता है तो उसके सामने वास्तविकता कुछ और हो जाती है और इसलिए वो पीछे अपने कदम खींच लेता है। तो मतलब कहने का अभिप्राय ये है कि जो पुस्तकीय ज्ञान और जो व्यवहारिक चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं क्या है एक दूसरे से डिफरेंट हैं, और वही है कि आदर्शवाद और यथार्थ के बीच में क्या एक तरीके से खींचतान को उसमें दर्शाया गया है। तो हो सकता है प्रश्न इस तरीके से भी पूछ लिया जाए, तो वो भी हमें याद करने की जरूरत है। देखिए श्रीलाल शुक्ल की प्रसिद्धि का आधार तो हमने ये पहले ही कर लिया कि इसी उपन्यास की वजह से इनको क्या है, हिंदी साहित्य जगत में बेहद प्रसिद्धि प्राप्त हुई है। क्लियर है। आगे अब हम देख लेते हैं कि उपन्यास के पात्र कौन कौन से हैं। तो इसके जो प्रमुख पात्र हैं, देखिए रंगनाथ, जिसके बारे में अभी मैंने आपको थोड़ी सी चीज़ बताई कि मुख्य पात्र है, इतिहास विषय से एमए करने के बाद पीएचडी पर शोध कार्य कर रहा है, पीएचडी कर रहा है, है ना। स्वास्थ्य लाभ हेतु शिवपालगंज आता है वो अपने मामा के पास, जो वैद्य जी उसके मामा हैं। गांव में व्याप्त भ्रष्टाचार को देखते हुए भी कुछ नहीं कर पाता। यह बात मैंने आपको पहले बता दी कि जब वो देखता है कि गांव में भ्रष्टाचार है, हो रहा है, है ना, गलत चीज़ें घट रही हैं, तो वो विरोध करना चाहता है तो लेकिन कर नहीं पाता है। और समाज का एक नपुंसक विद्रोही नेता सा प्रतीत होता है कि वो कुछ भी नहीं कर पाता। विद्रोह तो है उसके अंदर, लेकिन वो एक तरीके से असहाय है, है ना। तो ये रंगनाथ के बारे में थोड़ी सी इसकी चारित्रिक विशेषताएं हैं। वैद्य जी उपन्यास के नायक के रूप में आदि से अंत तक कथा के मुख्य केंद्र में बने रहते हैं। तो ये वैद्य जी कौन है? ये रंगनाथ के मामा जी हैं, जो कहाँ पर हैं? शिवपालगंज में रहते हैं। और व्यवहार कुशल है, दोहरा चरित्र है, मतलब राजनीतिज्ञ के जितने भी गुण हैं वो क्या है, वो वैद्य जी में सब के सब हैं। और भारतीय राजनीति का इसको क्या माना जाता है, एक तरीके से प्रतीक माना जाता है। तो जितनी भी बुराइयाँ हैं या यूँ कहें जो भी एक राजनीतिज्ञ में होनी चाहिए, ठीक है, डिप्लोमेसी, सारी चीज़ें इसमें क्या हैं, विद्यमान हैं वैद्य जी में। और ये कथा में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहते हैं। तो ये है वैद्य जी के बारे में। आगे है देखिए अन्य जो इसके पात्र हैं, प्रिंसिपल, तो ये छंगामल महाविद्यालय के प्रिंसिपल, तो छंगामल महाविद्यालय की बात है इसमें देखना, उसी की समस्याओं को, शिवपालगंज का जो कॉलेज है उसकी समस्याओं को, है ना, छंगामल महाविद्यालय के प्रिंसिपल, चाटुकार, चुगलखोर, चालाक, तो ये देखिए इनमें भी ये ये चीज़ें हैं। तो इन सब लोगों को देख के ही रंगनाथ में क्या एक तरीके से रोष आक्रोश था, है ना। खन्ना लेक्चरर, ये तो हिस्ट्री के लेक्चरर हैं, ठीक है, जो खन्ना लेक्चरर हैं ये है हिस्ट्री के लेक्चर और शोषित अध्यापक हैं, ईमानदार हैं, विद्रोही तथा समझौता न करने वाला इनका क्या है, व्यक्तित्व है, है ना।
तो देखिए दोनों तरीके के कैरेक्टर इसमें दर्शाए गए हैं। तो ये कैसे हैं, शोषित हैं, ईमानदार हैं, विद्रोही और समझौता न करने वाला इनका व्यक्तित्व है। अगला है बद्री पहलवान। तो ये वैद्य जी के जो बड़े बेटे हैं और पिता के जितने भी गलत काम हैं वो उनमें क्या है, उनका साथ देता है। जबकि रूपन जो है वो छोटा बेटा है, वो क्रांतिकारी युवा पीढ़ी का प्रतीक है और पढ़ाई में उसकी रुचि कम कम है, है ना। तो इस तरीके से वो मैट्रिक में क्या है कि पढ़ाई में रुचि न होने के कारण लगातार तीन साल दसवीं में ही बैठता है। क्लियर है? तो ये थे इसके प्रमुख पात्र और थोड़ा सा जो राग दरबारी उपन्यास था उसके बारे में हमने जानकारी हासिल की। तो चलिए अब हम देख लेते हैं जो उपन्यास से संबंधित वर्ष 2019 जो N T U G C NET के एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं उनके बारे में कि कौन-कौन से प्रश्न आए थे और किस तरीके से प्रश्न आए थे, और उनके उत्तर आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर देना। तो चलिए सबसे पहला देख लेते हैं कि सर्वसुख नामक अग्रवाल बनिया की कथा किस उपन्यास में उल्लिखित है। तो देखिए ये प्रश्न पूछा गया है, इसका प्रश्न उत्तर आप मुझे दे सकते हैं। देखिए यहाँ से एक चीज़ मैं आपको और बता रहा हूँ कि देखिए इस तरीके का प्रश्न आया है, यहाँ पर हमने क्या देखना है, इनमें हमने चार जो इसमें विकल्प दिए हैं, देखिए चारों में से जो तीन हैं वो हमारे जो N T U G C NET Hindi का जो पाठ्यक्रम है उसमें शामिल नहीं है उन ग्यारह बारह उपन्यासों में। तो जो पहले वाला उपन्यास है देखिए देवरानी जेठानी की कहानी, यही हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है। मान लीजिए कई बार मैं ये नहीं कहता कि सारे प्रश्न में ऐसा ही होगा, हालांकि जो दूसरा यूनिट है उससे संबंधित हो सकता है पूछ लिया जाए, लेकिन कई बार अगर आपको कुछ भी नहीं आ रहा है, थोड़ा सा तुक्का ही अगर लगाना चाह रहे हैं, तो क्या होगा कि ये तीन उपन्यास तो हमें शामिल ही नहीं है, है ना पाठ्यक्रम में, तो इसलिए हम एक की ओर जाएंगे। हालांकि इसका एक जो है उत्तर वो बिल्कुल सही है। तो इस तरीके से भी आप अपना थोड़ा सा दिमाग हिला सकते हैं कि हो सकता है कि इस तरीके से पूछा गया वो प्रश्न, तो उस चीज़ का भी ध्यान ध्यान रखना है कि आपको अपना जो पाठ्यक्रम है वो कितना याद है, यहाँ से आपकी थोड़ी सी मेंटेलिटी का पता लग जाता है, है ना। तो इसका जो उत्तर है वो है देवरानी जेठानी की कहानी। बाकी प्रश्नों के उत्तर आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर देख सकते हैं। मैं सिंपली आपका अभी क्वेश्चन दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से पूछे जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर आया है कि बनिया की आत की कथा, तो इसमें किसकी कथा है, बनिया की, है ना, केंद्र है एक तरीके से वो। अगला हम देख लेते हैं हिंदी में नॉवल के अर्थ में उपन्यास पद का प्रथम प्रयोग। तो देखिए उपन्यास का प्रथम प्रयोग, तो ये दूसरी यूनिट से पूछा गया है कि जो उपन्यास के बारे में हम पढ़ते हैं कि ये कहाँ से निकला हुआ है, ये शब्द किसने कहा है, ये ये भी आप मुझे बताइएगा। चार आपके सामने विकल्प हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी, भारतेंदु हरिश्चंद्र, बालकृष्ण भट्ट, प्रताप नारायण श्रीवास्तव। तो किसका है ये, आप ये भी बताएं मुझे। अगला देखिए तलाकशुदा माता पिता की संतान की मानसिकता पर आधारित उपन्यास है। तो ये बहुत सिंपल प्रश्न है, इसको आपने देखना है कि कौन है। जब आप चार ऑप्शन देख लेंगे तो सिंपल साइज का उत्तर आपके सामने होगा। अगला है अफ्रीका में रंग भेद तथा उपनिवेशवादियों की स्थानीय और भारतीय मूल के निवासियों के प्रति घृणा और क्रूरता का मार्मिक चित्रण किस उपन्यास में किया गया है? तो अफ्रीका में रंग भेद तथा, तो ये पहली बात तो ये है कि ये उपन्यास किसके हैं, ठीक है। पहला गिरमिटिया, जुगलबंदी, परिशिष्ट और तीसरी सत्ता, ये किसके उपन्यास हैं ये हम पढ़ेंगे। उसके बाद उपन्यासों के बारे में अगर हमने थोड़ी सी और जानकारी लेनी है या कि किस उपन्यास का आधार स्रोत क्या है, किस उपन्यास किस विषय को लेकर केंद्रित लिखा गया है, है ना, केंद्रीय विषय क्या है उसका, अगर उस चीज़ के बारे में हमने संक्षिप्तता से जानना है या इजीली जानना है तो हमें जो रामचंद्र तिवारी वाली पुस्तक है वहाँ से हमें ये चीज़ काफ़ी हेल्प हो सकती है। तो आप उस पुस्तक का सहारा ले सकते हैं इन प्रश्नों का उत्तर जानने के लिए। अगला है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास ऐतिहासिक सांस्कृतिक उपन्यास नहीं है? तो ये कि मैंने पहले कहा था प्रकार, उसमें भी प्रश्न पूछा रहा, पूछा जा रहा है, ठीक है, कि सांस्कृतिक है या ऐतिहासिक है या नहीं है, है ना। तो ये इसमें बताना है कि कौन सा ऐतिहासिक और सांस्कृतिक उपन्यास नहीं है, ठीक है। अगला है देखिए, भीष्म साहनी कृत उपन्यास तमस जो है उसका कथानक किन मुख्य विषयों पर केंद्रित है? तो देखिए तमस उपन्यास ये भी हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है, उससे ही संबंधित प्रश्न पूछा गया है। तो चार विकल्प दिए हैं, उनमें से दो हैं, दो नहीं है। जो मैंने पहले भी पहले भी बता रहा था जब हम उपन्यास के बारे में बात कर रहे थे कि इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं कि दो विशेषताएं हो सकता नहीं है, दो हो सकता है कि हैं, है ना, तो वो भी हमें चिन्हित करनी है। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से दलित जीवन पर आधारित। तो देखिए दलित जीवन, दलित विमर्श, तो मैंने कहा था कि किस पर आधारित है ना। तो अब ये देखिए धरती धन अपना, ठीकरे की मंगनी, कठगुलाब या यथा प्रस्तावित। तो ये भी हमें पता होना चाहिए कि दलित जीवन पर आधारित उपन्यास कौन है। धरती धन अपना हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है, तो ये क्या है, ये है किस पर, दलित जीवन पर। दूसरा कौन है वो आप मुझे जाकर जरूर बताएं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में विदेशी परिवेश पर आधारित कौन से उपन्यास नहीं है? तो देखिए विदेशी परिवेश पर वे दिन तो हैं, लेकिन इसके अलावा तीन तीन में से दो नहीं हैं, वो बताने हैं। क्लियर है। अगला प्रश्न देखते हैं, देख लेते हैं, निम्नलिखित उपन्यासों को उनसे संबंध पात्रों के साथ सुमेलित कीजिए। तो बहुत सिंपल प्रश्न है ये, इसका उत्तर भी आप इजीली कर सकते हैं। आगे है प्रकाशन काल के अनुसार। देखिए प्रकाशन काल के अनुसार भी आ गया, मिलान वाला भी अब आ गया है ना, तो प्रकाशन काल के अनुसार इनको रखना है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस उपन्यास में राम और काम का द्वंद्व चित्रित हुआ? तो ये प्रश्न दो बार हुआ है, सत्रह और उन्नीस, दो बार पूछा गया है इस प्रश्न को, है ना। तो ये भी बहुत सिंपल प्रश्न है, अमृतलाल नागर के उपन्यास हैं ये, तो इस तरीके से है। अगला है कि यशपाल के उपन्यास झूठा सच में दौलत राम आज़ाद किस राजनीतिक दल का सदस्य था? देखिए झूठा सच से भी प्रश्न पूछा गया है, मतलब जो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल उपन्यास हैं उन्हीं से पूछा जा रहा है। इसीलिए आज मैंने आपको जो दो थे रागदरबारी और मैलांचल, उनको टच करने की कोशिश की है क्योंकि उनसे प्रश्न कम पूछे गए हैं अभी। क्लियर है।
अगला है, निम्नलिखित में से क्या तमस उपन्यास में सांप्रदायिक भावना के निर्माण में सहायक नहीं है? तो इसका उत्तर क्या होगा वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है, हजारी प्रसाद द्विवेदी के निम्नलिखित उपन्यासों को कथास्रोत की दृष्टि से उनके समय से सुमेलित कीजिए। तो देखिए कथास्रोत के साथ साथ उनको क्या करना है, सुमेलित करना है। हजारी प्रसाद द्विवेदी के उपन्यासों को पूछा गया। देखिए आपने याद कैसे रखना है इसको, है ना, अनामदास का पोथा देखिए अ से शुरू हो रहा है तो इसको हमने औ से ही शुरुआत करनी है, ठीक है। तो ए के साथ हो जाएगा दो, अनामदास का पोथा औपनिषदिक काल। पुनर्नवा तो ऊपर है आपका, है ना, मतलब कि एक के साथ यहाँ पर क्या है, दो है, तो देखिए इसका होगा ऑप्शन चार। इसको याद रखने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, अ से अनामदास, औ से औपनिवेशिक, इस इस तरीके से इसको आप याद रख सकते हैं। फिर जो और रचनाएं हैं इनको आप मिला लीजिएगा, है ना। जो बाणभट्ट की आत्मकथा वो तो हम सब जानते हैं कि वो छठवीं और सातवीं शताब्दी में लिखी गई है। क्लियर है? तो इस तरीके से इसको आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है, देखिए ये भी प्रकाशन काल की दृष्टि से पूछा गया है। गर्म राख, भूले बिसरे चित्र, टेराकोटा, मानस का हंस। तो ये क्या है, इसका सही अनुक्रम होगा। आप कमेंट सेक्शन में जाकर सब प्रश्नों के उत्तर देंगे, इतनी मुझे आपसे उम्मीद है। ये जो प्रश्न है दोस्तों ये मैंने इसलिए रखे हैं क्योंकि आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि जो हमारे उपन्यास पाठ्यक्रम में शामिल हैं उन्हीं उपन्यासों में से ही प्रश्न पूछे जाते हैं। केंद्रीय भाव क्या है, उसके पात्र क्या हैं, उनका रचना वर्ष क्या है, मतलब ये सारी चीज़ें हमने याद रखनी है कि उनका आधार स्रोत क्या है, क्या उसमें विशेषताएं हैं और क्या उसका जो मूल भाव है, है ना, इसके आधार पर ही प्रश्न पूछे जाते हैं उपन्यासों से। तो बहुत सिंपल है, सबसे ईजी है। पिछली बार इससे ज़्यादा प्रश्न पूछे गए थे, तो हालांकि इस बार हो सकता है संभावनाएं कम हो, हालांकि फिर भी पाँच या छः प्रश्न तो उपन्यास से पूछे ही जाते हैं। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।